हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने चैनल har din technical पर। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे।
भाइयों, यहाँ हम आज एक सर्किट देखेंगे जो कि हमारा बीस तीस आईसी से सब वूफर के लिए होगा। तो जैसा कि यहाँ लिखा है ट्रांस ऑडियो, तो har din technical trans audio एक ही बात है। तो सब वूफर सर्किट हम देखेंगे इसमें आज। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। बहुत बड़ा वीडियो नहीं है, उम्मीद है आप लोग इसे पूरा देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए एक आईसी है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं बीस तीस आईसी, और ये पाँच पिन की आईसी होती है हमारी। इसमें तीन नंबर पिन और पाँच नंबर पिन हमारी सप्लाई की होती है, जो कि मैं आगे अभी डिस्क्राइब करूँगा आप लोगों को। और बाकी पिन्स हमारी हैं वो इनपुट और आउटपुट के लिए हैं। एक्चुअली ये एक ऑप एम्प आईसी के जैसी ही आईसी है, बस इसमें थोड़ा सा वोल्टेज ज़्यादा कर दिए हैं तो इस तरह से। और इसका पिछला वीडियो एक डाल चुका हूँ मैं सेटेलाइट स्पीकर के लिए, तो वो आप देख सकते हैं जाके, और आई बटन में मैं लिंक दे दूँगा उसका। तो चलिए इसे स्टार्ट कर लेते हैं एक बार। तो देखिए टी डी ए बीस तीस जैसा कि आई सी है, तो सबसे पहले इनपुट वाला पॉइंट हम क्लियर करेंगे, क्योंकि ज़्यादातर भाई जो रहते हैं वो कई बार पूछते हैं कि इनपुट कहाँ से देना है, तो उन्हें कन्फ्यूज़न हो जाता है, क्योंकि मैं सिर्फ इनपुट के लिए लिख के छोड़ देता हूँ, इसलिए तो इस बार tone control यूज़ कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ देख लीजिए हंड्रेड के का एक tone control लेंगे। पहली पिन जैसे कि हमारी इनपुट की होती है, जो मोबाइल या फिर एम पी थ्री कार्ड से सिग्नल आता है हमारा, वो होता है। और इसके बाद से मिडल का जो होता है हमारा रेफरेंस, यानी कि सिग्नल हमारा जो आईसी के लिए जाएगा वो है, तो उसे हम देख लेते हैं कि देखिए यहाँ से जाएगा सीधा और आईसी के पिन नंबर वन पे चला जाता है। और साथ ही साथ एक टेन के की रेजिस्टेंस के साथ इसे ग्राउंड से भी कनेक्ट किया जाता है। अब ग्राउंड, क्योंकि हमारा ग्राउंड यहाँ तीसरी पिन जो tone control की होती है वो ग्राउंड होती है, तो यहाँ अभी सिर्फ दिखा दिया है, आगे से कनेक्ट करेंगे तो ये ग्राउंड से ही अभी आप इसे मान लें, ठीक है। तो ये हो गया। इसके बाद से देखिए यहाँ पे जो इसकी चौथी पिन होती है वो आउटपुट होती है हमारी, जो कि स्पीकर के लिए जाती है। तो इसको आउट करने के साथ साथ कुछ और काम भी होते हैं। तो यहाँ जुबल नेटवर्क भी होता है, तो वो भी पहले डिज़ाइन कर लूँगा मैं। और जो दो नंबर पिन होती है हमारी वो भी इनपुट के लिए है और साथ ही फीडबैक के लिए भी काम आती है। तो देखिए चलिए देख लेते हैं इसे। तो इस पर एक 560 ओम की 560 ओम की एक रेजिस्टेंस लगी रहती है और ये सीधे जुड़ी रहेगी हमारी एक कैपेसिटर के साथ में, और इस कैपेसिटर की वैल्यू रहेगी 10 माइक्रोफैरेड। और वोल्टेज की अगर बात करें तो आप इसे 25 वोल्ट या उससे ऊपर जो भी मिले, 50 वोल्ट तिरसठ वोल्ट वहाँ लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया इस तरह से, ये सीधे ग्राउंड से कनेक्ट रहता है इस तरह से, जैसा कि आप देख रहे हैं। और इसी के साथ ही हमारा जो जोबल नेटवर्क होता है वो यहाँ जुड़ा रहेगा। 4.7 ओम की एक रेजिस्टेंस रहेगी और उसके साथ एक पीएफ लगा रहता है जो कि 104 का होता है और ये ये सीधे ग्राउंड से जुड़ा होता है इस तरह से। तो ये जोबल नेटवर्क हो गया हमारा स्पीकर से रिवर्स जो हमारा आता है वोल्टेज उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, आईसी को उस रिवर्स वोल्टेज से प्रोटेक्ट करने के लिए इस जुबेल नेटवर्क यहाँ बनाया जाता है। चलिए मैं लिख देता हूँ, ये देखिए जुबेल हो गया। उसके साथ ही यहाँ एक फीडबैक रेजिस्टेंस होती है, ये आप ध्यान से सुन लें ज़रा, क्योंकि ये बाईस के की रेजिस्टेंस यहाँ लगी है, तो किसी किसी एम्पलीफायर में ये थर्टी थ्री के भी हो सकती है, ट्वेंटी टू के हो सकती है, वो डिज़ाइन करता है आईसी का बोर्ड डिज़ाइन करने वालों के ऊपर। तो आप इसे देख सकते हैं कि पिन नंबर दो के और चार के बीच में एक रेजिस्टेंस लगी होती है, वो ट्वेंटी टू के या थर्टी थ्री के हो सकती है, ठीक है। अब इसके बाद बचता है इसमें स्पीकर के लिए देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे दो रेजिस्टेंस लगी हो सकती हैं आपके पास, वन पॉइंट फाइव ओम की पैरेलल में, क्वार्टर क्वार्टर वॉट की, ठीक है, क्योंकि बीस वॉट का स्पीकर है, बहुत ज़्यादा नहीं है इसलिए, जैसा कि पिछले उसमें भी बताया था मैंने सेटेलाइट वाले में। तो यहाँ ये सब वूफर पे चला जाता है इस तरह से, और एक ग्राउंड की जो होगी वो भी हमारी सब वूफर के साथ जुड़ जाती है एक पिन। तो इस तरह से ग्राउंड ये कंप्लीट हो गया यहाँ से। अब इसके हम मेन कनेक्शन कर लेते हैं एक बार। तो देखिए ये हमारा नेगेटिव बारह वोल्ट है और इसका पॉजिटिव साइड होगा ग्राउंड के लिए यहाँ निकाल देते हैं हम, ठीक है। और इसका जो पॉजिटिव साइड होगा हमारा ये ये प्लस बारह वोल्ट के लिए चला जाता है, जो कि पाँच नंबर पिन होती है हमारी। तो इस तरह से आपने यहाँ देख लिया। अब दरअसल होता क्या है कि कई बार क्या होता है कि तीन नंबर और पाँच नंबर पिन के साथ में एक 104 का पीएफ लगा दिया जाता है, या नहीं भी हो सकता है, या फिर कई बार क्या होता है कि बारह वोल्ट जो प्लस सप्लाई होती है और माइनस सप्लाई होती है उसके साथ ग्राउंड के साथ में 104 नंबर का पीएफ लगा होता है, यानी कि इस पिन के साथ में और ग्राउंड के साथ में कनेक्ट होता है डायरेक्ट, और पॉजिटिव की साइड भी हो सकता है। और दूसरी बात यह है कि ये जो 12 वोल्ट यहाँ दिखाया गया है आपको, ये सिर्फ एक तरीका है कि 12 वोल्ट है, दरअसल ये ऐसी 14 वोल्ट पे सही से काम करती है, और इसे अगर हम ट्रांसफार्मर से कन्वर्ट करते हैं तो 16 वोल्ट तक हो जाता है वो। तो ये 12 वोल्ट सिर्फ ये दर्शाने के लिए है कि ये 12 वोल्ट की आईसी है, उस पर भी काम करती है, ठीक है। तो आपको समझ आ गया होगा ये सारा कुछ, और बहुत बड़ा वीडियो नहीं था ये। तो चलिए, उम्मीद है आपने इस वीडियो से कुछ सीखा होगा। सब वूफर आईसी यहाँ लिख दिया है, बाकी का वीडियो अगर आपने यहाँ तक देखा है तो धन्यवाद आपका कि आपने पूरा वीडियो देखा। तो चलिए मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।